अब बच्चों एक बार फिर से मैं एक नए वीडियो में आप लोगों का स्वागत करता हूं हमारे यूट्यूब चैनल अबिभावकों से मेरा नुरोध है कि अगर आपके बच्चों को थोड़ा भी मदद अगर हमारे इस चैनल से मिलता है तो आप इसे जरूर एक लाइक करें तो आएए आज हम लोग पढ़ेंगे लेशन सेवन क्लास वन की ये इंगलिश बुक है बच्चों आप करसर पे ध्यान रखेंगे यू आर अनिल तुम अनिल हो यू आर बॉय तुम एक लड़का हो यू आर गीता तुम गीता हो यू आर ये गर्ल तुम एक लड़की हो यू आर मिस्टर सिनहा आप मिस्टर सिनहा है यू का मतलब तुम और आप दोनों होता है अगर कोई बड़े रहेंगे तो वहाँ पे आप हो जाएगा और अगर कोई छोटा है तो वहाँ पे तुम हो जाएगा तो इसी परकार यू आर मिस्टर सिनहा, आप मिस्टर सिनहा हैं, यू आर डॉक्टर, आप एक डॉक्टर हैं, यू आर जफर, तुम जफर हो, यू आर स्टुडेंट, तुम एक छात्र हो, ये लेशन 7 यहां पर कम्प्रीट हो जाता है, इसमें कोई question answer नहीं दिया हुआ है, इ lesson 8, he is a sock, वह a sock है, he का मतलब वह होता है, जो लड़कों के लिए, या male के लिए लगता है, पुरुष के लिए लगता है, वह a sock है, a sock is your smart boy, a sock एक smart लड़का है, smart का मतलब सुन्दर और चालाक तो भी दोनों होता है, तो अभी हम यहां पर सुन्दर यूज करेंग, a sock is a smart boy, a sock एक सुन्दर लड़का है, c is रेखा, वह रेखा है, यहां पर रेखा लड़की है, इसलिए इसके साथ c लगा हुआ है, c का मतलब भी वह होता है, रेखा is a smart girl, रेखा एक सुन्दर लड़की है, he is Mr. Singh, वह स्रीमान सिंग है, he is a policeman, वह एक policeman है, policeman का मतलब सिपाही हो जाएगा, वह एक सिपाही है, she is Miss Rita, वह कुमारी रिता है, she is a teacher, वह एक सिप्चक है, he is gopi, वह गोपी है, he is a postman, वह एक डाक्या है, she is Mrs. Sain, वह स्रीमती सेन है, she is a housewife, वह एक housewife है, housewife का हिंदी में अर्थ होता है, गिरहनी, जो महिला घरों में काम करती है, खाना उना बनाती है, बच्चों को दिखबाल करती है, उसको housewife बोला जाता है, he is sohan, वह सोhan है, he is a computer teacher, वह एक computer सिचक है, computer पढ़ाने वाला सिचक, computer teacher, she is lila, वह lila है, she is a computer operator, वह एक computer operator है, वह computer को जो चलाती है, यहाँ पे lesson 8 समाप्त हो जाता है, इसका एक question answer exercise दिया हुआ है, ए नमबर में फिलिन्द ब्लैंक्स दिया हुआ है, तो आए मैं फिलिन्द ब्लैंक्स भर के दिखाता हूँ आप लोगों को, ए नमबर में फिलिन्द ब्लैंक्स दिया हुआ है, Mr. Singh is a policeman, businessman, Miss Rita is a teacher, Gopi is a postman, Mrs. San is a housewife, इसके आगे मैं question answer बना के दिखाता हूँ आप लोगों को, यह दिखिए, screen पे दिख रहा है, lesson 8 का यह question answer है, भी नमबर में दिया हुआ है, answer the following questions, number one, who is a smart boy, Soak is a smart boy, number two, who is a smart girl, Rekha is a smart girl, number three, who is a teacher, Miss Rita is a teacher, number four, what is the name of the postman, Gopi is the name of the postman, आप इसे इतना लंबा लिख सकते हैं, याद कर सकते हैं, अगर दिखत हो तो सिर्फ Gopi भी लिख सकते हैं, number five, Is Mrs. San a housewife, Yes, she is, lesson seven और lesson eight complete हो गया है, इसके आगे हम लोग दूसरी वीडियो में पढ़ेंगे, तब तक के लिए, गुद बाई!